चलो भाई देवी और सज्जनों, समझने की कोशिश करते हैं ऑप्शंस ट्रेडिंग के बारे में। आजा भाई आजा। ओके, अब देखो, सो ऑप्शंस में बेसिकली आप और मैं स्पेक्यूलेशन कर रहे हैं फिलहाल। आप और मैं जब ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो अपन क्या है? अपन है स्पेक्यूलेटर्स। अपन कौन है? अपन है स्पेक्यूलेटर्स। We are speculators. कैसे अपन स्पेक्यूलेशन कर रहे हैं मैं आपको बताता हूं। से फॉर एग्जांपल अभी रिलायंस का शेयर है, तो एक तो मेरे पास ऑप्शन है कि मैं रिलायंस का शेयर खरीद लूं, बराबर है। अब टोटल, टोटल सात सौ रुपए का एक शेयर है, मेरे को चाहिए हजार शेयर, ठीक है, तो मेरे को टोटल सात लाख रुपया चाहिए। अब एफ, मैं क्या बोल रहा हूं, सात लाख रुपया तो आपके और मेरे पास तो है नहीं, दूर दूर तक है नहीं, बराबर है। तो मैं बोल रहा हूं कि भाई ये शेयर ट्रेडिंग तो अपना काम नहीं है, शेयर ट्रेडिंग तो अपना काम नहीं है, क्योंकि हजार का क्वांटिटी नहीं होगा तब तक तो मजा भी नहीं आएगा, समझ रहे हो। अभी मैंने समझो ना दो-, दस शेयर उठाया, वो दस शेयर में सात सौ का सात सौ दस होगा, दस इंटू दस कितना मिलेगा मुझे, सौ रुपया मिलेगा। अभी सौ रुपए के लिए क्या चिंदी चोरू क्या मैं, हट, नहीं कमाने क्या उतना तो। तो इसके लिए मुझे इसमें इतना यार, धूम नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए मार्केट ने और एक ऑप्शन निकाला, मार्केट ने और एक ऑप्शन निकाला जिसको बोला कि भाई आजा, तेरे को बहुत पैसा कमाने का लालच है ना, आजा आजा आजा, तेरे को हम ले जाएंगे, आ चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले, जहां प्रॉफिट ही ना हो लॉस लॉस ही हो, डेरिवेटिव्स मार्केट के तले। मैं तेरे को लेके चलता हूं डेरिवेटिव्स मार्केट। लोगों ने कमाने के लिए कमाया है, गंवाने के लिए गंवाया है। ये मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल है, वो मैं आपको आज बता दूंगा। तो डेरिवेटिव मार्केट बोलता है कि आप यहाँ पे आरआईएल के हजार शेयर्स आपको खरीदने हैं, आप खरीद सकते हो, बट वो रियल शेयर्स नहीं होंगे, वो रियल शेयर्स का एक डेरिवेटिव होगा। अब ये डेरिवेटिव क्या होता है और उसका जो टेक्निकल डिटेलिंग है, अंडरलाइंग एसेट और डेरिवेटिव, वो सब मैं कल के लेक्चर में समझाऊंगा, जो मेरा टिपिकल लेक्चर होगा। आज खाली आप लोग ये समझने की कोशिश करो कि डेरिवेटिव्स मार्केट में मैं कैसे ट्रेडिंग करने वाला हूं। आओ चलो, सो वन थाउजेंड शेयर्स अब मेरे को रिलायंस के खरीदने हैं, बट मेरे पास, मेरे पास रिलायंस के शेयर्स हजार शेयर खरीदने का पैसा नहीं है। तो तो मार्केट, स्टॉक मार्केट बोलता है कि सुन, तू उसका डेरिवेटिव्स के थ्रू ऑप्शंस ट्रेडिंग खरीद ले। तो आपको लगेगा सर ये ऑप्शंस ट्रेडिंग क्या होता है, ऑप्शंस ट्रेडिंग खरीद ले मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस ट्रेडिंग का मतलब होता है कि आप दो चीज एक्सपेक्ट कर रहे हो रिलायंस के साथ। देखो, अगर आप यहाँ पे अगर आपको रिलायंस का शेयर खरीदना है तो आप कोई भी कंपनी का शेयर कब खरीदोगे? आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ, आप कोई भी कंपनी का शेयर कब खरीदोगे? मुझे जवाब चाहिए आप लोग सब लोग से। कोई भी कंपनी का शेयर कब खरीदोगे? बोलो बोलो, टेल टेल। सर्वेश ने बोला मतलब जब उसका प्राइस लो होगा, ठीक है। तो जब प्राइस लो होगा मतलब कहना है इसे आप सोच रहे हो कि भाई ये शेयर का प्राइस अभी फ्यूचर में बढ़ने वाला है। If the market is expected to rise in the future, price is expected to rise, ऐसा जानवी ने, पद्मावती ने लिखा है, एकदम करेक्ट। सर्वेश ने और केलक अहमद ने लिखा है when price is low. जूही ने लिखा है जब प्राइस हो, हाई होने वाला हो। वीना ने लिखा है कम रेट हो, जब शेयर का वैल्यू कम हो बट प्राइस बढ़ने वाला हो, तो एकदम करेक्ट। कीर्तिमान ने लिखा है when price is expected to rise later, एकदम करेक्ट। तो जब मैं प्राइस का एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस बढ़ने वाला है, जब प्राइस बढ़ने वाला है तब मैं उसका शेयर खरीदूँगा कोई भी कंपनी का। बट अगर मैंने बहुत रिसर्च किया और वो रिसर्च करने के बाद मुझे पता चला कि ये कंपनी का प्राइस तो कम होने वाला है, तो मैं उसका शेयर खरीदूँगा या नहीं खरीदूँगा? तो मैं उसका शेयर खरीदूँगा कि नहीं खरीदूँगा? जब मैंने उसका रिसर्च किया और मुझे रिसर्च में पता चला इसका शेयर तो का प्राइस तो कम होने वाला है, ये तो फिलहाल ओवर वैल्यूड है, तो मैं उसका शेयर का प्राइस, तो मैं उसको शेयर को खरीदूँगा या नहीं खरीदूँगा? सीधी सी बात है, मैं उसको कभी नहीं खरीदूँगा। बट अब मेरे को, मैंने जो इतना रिसर्च किया, अब तुम सोचो ना यार, मैंने इतना टाइम डाल के रिसर्च किया और रिसर्च में मुझे पता चला कि यार ये शेयर तो गिरने वाला है, अब मैं करूँ क्या, मैं कैसे फायदा उठाऊं मेरे इस रिसर्च का? तो मैं नॉर्मल शेयर मार्केट में इसका कुछ नहीं कर सकता, मैं फायदा नहीं उठा सकता। And then is where options trading become so useful. दो जगह पे ऑप्शंस बहुत काम आता है। एक, जब आपको क्वांटिटी में ट्रेड करना है, क्वांटिटी में ट्रेड करना है और क्वांटिटी में ट्रेड करने के लिए आपके पास पैसा नहीं है। और दूसरा, जब आपको किसी कंपनी के डाउनफॉल पे ट्रेड करना है, कि मतलब वो कंपनी गिरने वाला है बट वो कंपनी का शेयर का प्राइस गिरेगा पर मैं फायदा लूँगा। किसी कंपनी के डाउनफॉल से आपको प्रॉफिट करना है, तो ये दोनों शेयर मार्केट में पॉसिबल नहीं है।
क्योंकि अगर आपको क्वांटिटी में ट्रेड करना है तो क्वांटिटी में पैसा चाहिए, अपने पास क्वांटिटी में पैसा है क्या? नहीं। अगर मेरे को पता है कि ये कंपनी का शेयर गिरने वाला है और ये कंपनी का शेयर गिरेगा उससे मैं प्रॉफिट कर लूँ, क्या ये पॉसिबल है क्या? आंसर is no, क्योंकि शेयर मार्केट में तो आप इन्वेस्ट करोगे फिर ऊपर जाएगा तो फायदा आपको, गिरेगा तो क्या फायदा। तो ये दोनों चीज, ये दोनों चीज कहीं ना कहीं मिसिंग थी मेरे नॉर्मल शेयर मार्केट में, कैश शेयर मार्केट में, जिसकी वजह से आया डेरिवेटिव्स। उसमें भी डेरिवेटिव्स में एक चीज आया जिसको अपन कहते हैं ऑप्शंस ट्रेडिंग, जो मुझे ये दोनों का फायदा देगा, क्वांटिटी में भी ट्रेड करने देगा और डाउनफॉल में भी प्रॉफिट करवाएगा, डाउनफॉल में भी प्रॉफिट करवाएगा। क्या तुम लोग सीए के स्टूडेंट हो क्या? मुझे एक बात बताओ, तुम लोग सीए के स्टूडेंट हो क्या? तुम लोग सीए के स्टूडेंट हो क्या? आज तुम लोग सीए के स्टूडेंट नहीं हो, आज तुम लोग मेरे स्टूडेंट हो। मतलब इंस्टीट्यूट के थ्रू कनेक्टेड नहीं हो आज तुम लोग मेरे थ्रू, आज तुम लोग मेरे से डायरेक्टली कनेक्टेड हो, ठीक है। डायरेक्ट कनेक्शन में अपन लोग समझ रहे हैं जो भी है। हाँ वेरी गुड अरविंद, बहुत बढ़िया। चंदन लिखता है हाँ सर। अरे मेरे भाई बिटवा, आज तू सीए का स्टूडेंट नहीं है बिटवा, आज तू मेरा स्टूडेंट है। बाकी दिन तू आईसीआई से कनेक्ट होके मेरे पास आया है, आज मेरा है तू, मेरा है, सिर्फ मेरा है। ओके, सो क्वांटिटी में मेरे को ट्रेड करना है और डाउनफॉल और प्रॉफिट कमाना है, तब मेरे पास ऑप्शंस ट्रेडिंग का सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। अब और ध्यान देते जाओ, और ध्यान देते जाओ, अब और ध्यान देते जाओ। आज रिलायंस का शेयर है 700, आज रिलायंस का शेयर है 700। आज का तारीख क्या है? फर्स्ट जैन से 2020, आज फर्स्ट जैन है, फर्स्ट ऑफ जैन है, रिलायंस का शेयर है 700 का, ठीक है। अब अपन लोग एंटर कर रहे हैं ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए, अब अपन लोग जा रहे हैं ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए। एंड यहाँ पे मेरे पास दो चीज है। हम्म, अब यहाँ पे मेरे पास दो चीज है। मुझे लग रहा है कि मार्केट, रिलायंस का मार्केट है, रिलायंस शेयर पर्टिकुलरली ऊपर जाएगा। दूसरा मेरे को लग रहा है रिलायंस का शेयर नीचे जाएगा। किस बेसिस पे लग रहा है? मेरे रिसर्च के बेसिस पे। अपन लोग कुछ भी रिसर्च के बेसिस के बिना नहीं करेंगे, ठीक है। तो अपन ने रिसर्च किया और अपने को लग रहा है आने वाले 10 दिन में रिलायंस का शेयर तो भाई बढ़ने वाला है, धूम मचाने वाला है, कुछ तो अच्छा कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा उसको, या कुछ तो अच्छा कॉन्ट्रैक्ट मिल गया जिसका उसको अभी फायदा होगा, या whatever X Y Z reasons increase होने वाला है। इन सच केस मैं क्या कर सकता हूँ, एक ऑप्शन खरीद सकता हूँ। इस ऑप्शन को कहते हैं राइट टू बाय। इस ऑप्शन को क्या कहते हैं? प्लीज ध्यान से सुनना पांच मिनट। जब मैं बोलूंगा ना एनी क्वेश्चंस, तब मेरे को तुम्हारे क्वेश्चन चाहिए। तब तक सिर्फ everybody look into my eyes, focus on me, okay? चलो आ जाओ। मुझे लग रहा है कि रिलायंस का शेयर बढ़ने वाला है, बराबर है। और अब अगर रिलायंस का शेयर बढ़ने वाला है तो मैं सोचता हूं कि यार हजार क्वांटिटी खरीद लेता हूं, पर हजार क्वांटिटी खरीदने का मेरे पास तो पैसा ही नहीं है, सात लाख रुपए देना पड़ेगा, सात लाख रुपए कौन देगा? तो मैं क्या करूंगा, ऐसे सिचुएशन में मैं जाऊंगा ऑप्शंस के पास, ऑप्शंस मार्केट के पास जाऊंगा, ऑप्शन मार्केट को बोलूंगा सुनना मेरे को लग रहा है कि रिलायंस का शेयर बढ़ने वाला है। ऑप्शंस ट्रेडिंग क्या बोलेगा पता है क्या? ऑप्शंस मेरे को बोलेगा कि ठीक है तेरे को हजार क्वांटिटी खरीदना है, मैं तेरे को देता हूं, बट तेरे को उसके लिए प्रीमियम देना पड़ेगा। कब प्रीमियम दे रहा हूं? तो आज जब उसका वैल्यू सात सौ रुपए पर शेयर है तो मैं मार्केट में चेक करता हूं कि उसका प्रीमियम कितना चल रहा है। मैंने नोट किया कि पचास रुपए का प्रीमियम चल रहा है। कितना? पचास रुपए का प्रीमियम चल रहा है, पचास रुपए पर शेयर का प्रीमियम चल रहा है। ध्यान से सुनो, जब तक मैं बोलूंगा नहीं तब तक प्लीज क्वेश्चंस मत पूछना, बाकी तुम लोगों को टाइप करना है करो बिंदास, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जब तक मैं बोलूंगा नहीं क्वेश्चंस मत पूछना, ठीक है। अब मेरे को लग रहा है कि बढ़ने वाला है, मेरे को हजार क्वांटिटी खरीदना है, मैं ऑप्शंस मार्केट में जाऊंगा, ऑप्शंस मार्केट में प्रीमियम चलता है, ऑप्शंस मार्केट में प्रीमियम चलता है, क्या चलता है? प्रीमियम। अब मेरे को लग रहा है कि मार्केट बढ़ने वाला है, मार्केट बढ़ने वाला है, ठीक है। आज मैं इसका राइट टू बाय खरीद लूंगा at today's price which is rupees seven hundred. इसका मतलब मैं बैंक, मैं स्टॉक मार्केट के साथ एक कमिटमेंट ले रहा हूं के, के, के रिलायंस का शेयर कितना भी ऊपर जाए मेरे को आप ये शेयर सात सौ रुपए में दोगे, मेरे को ये शेयर आप, फिलहाल ये प्रीमियम वीमियम को हटा देता हूं या उसको इग्नोर कर लो, मैं मार्केट के साथ, स्टॉक मार्केट के साथ एक कमिटमेंट कर रहा हूं कि कुछ भी हो जाए आज की तारीख में मेरे को लग रहा है कि रिलायंस का शेयर ऊपर जाएगा, बट आज मैं आप लोग के साथ एक कमिटमेंट चाहता हूं स्टॉक मार्केट कि मेरे को ये शेयर सात सौ रुपए में ही मिलना चाहिए। तो स्टॉक मार्केट बोलता है भाई अगर फ्यूचर में शेयर ऊपर गया तो मैं तेरे को सात सौ रुपए में कैसे दूं? तो आप उसको बोलोगे तो ठीक है ना, उसके लिए तू मेरे पास से कुछ प्रीमियम ले ले, उसके लिए तू मेरे पास से कुछ प्रीमियम ले ले। हाँ, स्टॉक मार्केट बोला कि ये अच्छा आइडिया है, चल तू मेरे को एक प्रीमियम दे दे। तो मैंने और स्टॉक मार्केट ने एक डील किया। क्या डील किया हम लोग ने कि भाई फ्यूचर में रिलायंस का शेयर कितना भी ऊपर जाए मेरे को कितने में मिलेगा?
सात सौ रुपए में मिलेगा। और जिस दिन मैं ये डील एंटर करता हूं उस दिन उसका प्रीमियम चल रहा है पचास रुपए पर शेयर। तो मेरे को मेरे स्टॉक मार्केट को देना है खाली प्रीमियम का अमाउंट विच इज 1000 क्वांटिटी के ऊपर 50 पर शेयर इक्वल टू रुपीज 50,000। मैं क्या बोल रहा हूं, 7 लाख का शेयर के लिए 50,000 देना पड़ रहा है, परवड़े के ना परवड़े? परवड़े के ना परवड़े? तुम लोग बोलो, परवड़े के ना परवड़े? परवड़े परवड़े, ठीक, परवड़े सर, उतना तो परवड़े। अब सुनो हुआ क्या, हुआ क्या। फर्स्ट ऑफ जैन को हम लोग ने ये एंटर किया था, से फिफ्थ ऑफ जैन को रिलायंस का भाव हो गया 725। समझ रहे हो क्या तुम लोग, समझ रहे हो? 725। मैंने क्या बोला था, मार्केट इंक्रीज होने वाला है, और मार्केट, मार्केट मतलब रिलायंस मेरे लिए, और रिलायंस इंक्रीज हुआ। मैंने स्टॉक मार्केट के साथ क्या कमिटमेंट किया था, मैंने स्टॉक मार्केट के साथ क्या कमिटमेंट किया था, मेरे को कितने में देगा, 700 रुपए में देगा। अब कितने में हो गया है, 725। सो इन शॉर्ट 725 की चीज अब मैं कितने में खरीद सकता हूं, 700 रुपए में खरीद सकता हूं। मतलब कितने का मेरे को फायदा हुआ, 25 रुपए का फायदा हुआ। अब मेरा ये जो प्रीमियम दिख रहा है तुम्हारे को, अब मेरा ये जो प्रीमियम दिख रहा है, ये प्रीमियम बढ़कर हो जाएगा रुपीज 75 पर शेयर। मुझे लग रहा था 725 तक जाएगा, 725 तक गया। मैं इमीडिएटली ये 1000 शेयर्स जिसका प्रीमियम अभी 75 हो गया है, मैंने 50 में लिया था, आज उसका भाव हो गया है 75। मैं ये 1000 शेयर्स एट द रेट 75 में सेल कर दूंगा, मेरे को 25 रुपए का फायदा हो जाएगा, 25,000 रुपए मेरे जेब में। एक नंबर ना भाई, एक नंबर। तुम लोग बोलोगे सर सच्ची में ऐसा होता है, इसी के लिए मुझे पता था तुम लोग मेरे पे शक करते हो, ये मुझे पता है। लो तुम्हारे सामने आज करके दिखाएगा तुम्हारा भाई, लॉस बेयर करेगा तुम्हारे लिए, चलेगा बट करके दिखाएगा। अब मैं आपको वापस से बताता हूं, अब मैं आपको वापस से बताता हूं क्या हुआ। ये तो फर्स्ट ऐसे एक्सप्लेन किया ना, तुम लोग भौरा गए, तुम लोग बोले क्या बोल रहा है, क्या चल रहा है ये। आओ वापस से बताता हूं, अब आओ वापस से बताता हूं। रिलायंस का शेयर है 700 पर शेयर है। कब है ये 700 पर शेयर? ऑन फर्स्ट जैन।
ऑन फर्स्ट जैन रिलायंस का शेयर 700 पर शेयर में चल रहा है। मेरे को लग रहा है यार ये ऊपर जाने वाला है शेयर। मैंने रिसर्च किया, मुझे ना 1000 क्वांटिटी खरीदना है। अब मैं 120,000 क्वांटिटी कैश मार्केट में जाऊंगा और खरीदूंगा, 1000 क्वांटिटी कैश मार्केट में जाऊंगा और खरीदूंगा 700 पर शेयर, तो मुझे 7 लाख रुपया पे करना पड़ेगा। मुझे 7 लाख रुपए शेयर पे करना पड़ेगा। अगर मैं ये 7 लाख रुपए पे करता हूं, अगर मैं ये 7 लाख रुपए पे करता हूं, then in that case मेरे पास तो उतना पैसा है ही नहीं, तो ये मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है, ये मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। ओके, तो स्टॉक मार्केट ने क्या बोला, तू रूट के मत जा, मैं तेरे लिए और एक मार्केट लेकर आता हूं जिसको हमने बोला ऑप्शंस मार्केट, जिसको हम लोग ने बोला ऑप्शंस मार्केट। ठीक है, ये क्यों नाम है ऑप्शंस वो सब समझेगा, don't worry. अब ये मार्केट में एक ऑप्शन है जो मेरे को देता है option of right to buy, right to buy कौन से प्राइस पे, जो प्राइस मुझे चाहिए। और मुझे कौन सा प्राइस चाहिए, मुझे आज का प्राइस चाहिए, मुझे चाहिए कि मैं 700 रुपए में रिलायंस का शेयर बाय करना चाहता हूं। तो ये लोग क्या बोलेंगे, भाई 700 रुपए में बाय करना है तो कर लेना अभी जाके, बट आप बोलते हो नहीं मेरे पास 7 लाख रुपया नहीं है। अच्छा, तो तू मतलब ऑप्शंस मार्केट में आ जा। ऑप्शंस मार्केट में मैं ये 700 रुपए के प्राइस पे मेरा भाव फ्रीज कर सकता हूं, बट उसके लिए स्टॉक मार्केट वाला बोलता है हमारे को कुछ प्रीमियम दे, तो मैं तेरे लिए ये भाव फ्रीज कर दूंगा, तो मैं ये तेरे लिए भाव फ्रीज कर दूंगा। अपन ने उसको स्टॉक मार्केट को पूछा क्या प्रीमियम चल रहा है, 700 रुपए पे मेरे को भाव रिलायंस का फ्रीज करना है, क्या प्रीमियम चल रहा है? मार्केट ने बोला, स्टॉक मार्केट ने बोला 50 पर शेयर। मैंने बोला मेरे को 1000 क्वांटिटी चाहिए, मार्केट ने बोला ला 50,000 रुपया दे। इमीडिएटली मैंने 50,000 रुपया ट्रांसफर कर दिया। मेरे पास 1000 शेयर 700 रुपए खरीदने का राइट टू बाय आ गया। मैंने खरीदा नहीं है, मैंने खरीदा नहीं है, मेरे पास एक राइट आ गया कि मैं 700 रुपए में खरीद सकता हूं, जब चाहूं तब, जब चाहूं तब नहीं, जब तक उसका एक्सपायरी है, से एक महीने का उसका एक्सपायरी है, मतलब एक महीने तक ये मेरे पास वैलिड है। Within seven days, within seven days मतलब सेवेंथ ऑफ जैन को रिलायंस का भाव हो गया रुपीज सेवन ट्वेंटी फाइव, और मेरे को लग रहा था सेवन ट्वेंटी फाइव तक ही जाएगा। रिलायंस का भाव हो गया सेवन ट्वेंटी फाइव। तो कहना इसे मैंने जो सोचा था वो सही हुआ। अब मेरे पास 700 रुपए में खरीदने का ऑप्शन है, तो कहना इससे मेरे को कितने का फायदा हुआ, 25 रुपए का फायदा हुआ। अब ये 25 रुपया मार्केट मेरे को कैसे देगा पता है क्या? मार्केट में इसका जो प्रीमियम वैल्यू है वो ही बढ़ के हो जाएगा रुपीज सेवेंटी फाइव। तो मैं 75 में बेच दूंगा जो चीज मैंने 50 में खरीदी थी, 25 पर शेयर का फायदा, 1000 का क्वांटिटी, 25,000 रुपए तुम्हारे भाई के खींचे में।
<laughs> ए समझी गुडू एवरीबॉडी, बोलो बोलो, टेल टेल, बोलो यार, बोलते क्यों नहीं? अब समझा क्या? थोड़ा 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 थोड़ा, अरे थोड़ा थोड़ा यार, बताऊंगा पूरा, don't worry. अब मैं अभी भी बोल रहा हूँ, वो टेक्निकल दिमाग में लगाना, सर कौन बेच रहा है, क्या है, करेंगे वो सब डिटेलिंग भी करेंगे। मेरा मेन लेक्चर तो कल स्टार्ट होने वाला है ना, आज समझा ये क्या कर रहे हो तुम लोग, समझ में आ गया? एक्सेलेंट। अब देख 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 देख, मार्केट में क्या चल रहा है पता है? स्टॉक मार्केट में सुनो, स्टॉक मार्केट में प्रीमियम चल रहा है, प्रीमियम का रेट चल रहा है, प्रीमियम का रेट, क्या प्रीमियम का रेट चल रहा है? जिसको सेवन हंड्रेड रुपीज पे रिलायंस का प्रीमियम का रेट क्या चल रहा है, जिसको सेवन हंड्रेड पे राइट टू बाय चाहिए, जिसको सेवन हंड्रेड पे राइट टू बाय चाहिए, वो मार्केट से रुपीज फिफ्टी पर शेयर पे खरीद सकता है। ठीक है, अब, अब ये फर्स्ट जैन को चल रहा है, सेवेंथ जैन को यही वाले, यही वाले का भाव हो गया है, यही rupees seven hundred right to buy है मेरे पास, मेरे पास seven hundred right to buy है क्योंकि मैंने ये पचास में हजार शेयर खरीद लिए। अब, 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 अब मार्केट का भाव हो गया है रुपीज सेवन ट्वेंटी फाइव। मेरे पास तो सात सौ रुपए वाला अभी भी रेडी है, मेरे पास तो सात सौ रुपए वाला खरीदा हुआ पड़ा है, जिसको मैंने पचास रुपए के प्रीमियम पे खरीदा था, जिसको मैंने पचास रुपए के प्रीमियम पे खरीदा था, वो तो मेरे पास पड़ा है। अब ये सेम चीज का वैल्यू, because अब ये सात सौ पच्चीस हो गया है ना, इसका प्रीमियम हो जाता है rupees seventy five per share market में। मार्केट डिमांड सप्लाई, जैसे जैसे इसका भाव बढ़ते जाएगा, मेरे राइट टू बाय, बाय का प्रीमियम बढ़ते जाएगा, मुझे पच्चीस रुपए का फायदा हुआ, उसको मैं बेच दूंगा, मुझे पच्चीस हजार का फायदा हो गया। ए समझी गुडू एवरीबॉडी, बोलो बोलो, टेल टेल, समझे क्या? तो अब तो मजे हैं। अच्छा एफा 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 करेगी वीना, हम्म हाँ कीर्तिमान, अब तेरे डाउट, अब तुम लोग डाउट पूछ सकते हो जो तुम्हारे को पूछना है। अब तो मैं ट्रेडिंग भी सिखाऊंगा, बट अभी मोटा मोटा कुछ आइडिया है थोड़ा थोड़ा। सर सीईएनपीई क्या होता है, अब मैं आपको बताता हूं। ये राइट टू बाय का मतलब होता है कॉल ऑप्शन। ये जो राइट टू बाय दिख रहा है आपको, ये जो राइट टू बाय दिख रहा है ना, है ना, है ना, ये राइट टू बाय का मतलब होता है सीई, कॉल ऑप्शन। सीई क्यों? क्योंकि कॉल एक्सपायरी, वो सब बताऊंगा, don't worry. But ये होता है मेरा कॉल ऑप्शन। हाँ तो पच्चीस हजार का ही तो फायदा हुआ। ओ भाई मेरे, पच्चीस पर शेयर इंटू वन थाउजेंड शेयर्स, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज तेरे जेब में।
सेवन हंड्रेड में, सेवन हंड्रेड में मैंने राइट टू बाय फ्रीज कर लिया, ना सेवन हंड्रेड से ज्यादा ना सेवन हंड्रेड से कम। मैंने सेवन हंड्रेड पे राइट टू बाय फ्रीज कर लिया है। सेवन हंड्रेड में मैं राइट टू बाय कर सकता हूं, पचास रुपए का प्रीमियम देना पड़ेगा। करना है क्या फ्रीज? तुमने बोला हाँ करना है, कर दिया फ्रीज। एक हफ्ते बाद उसका भाव हो गया सात सौ पच्चीस। तो आपने सोचा था कि बढ़ेगा मार्केट, मार्केट बढ़ गया आपका। जैसे ही मार्केट जो आपने सोचा था बढ़ गया तो आपका प्रीमियम भी बढ़ जाएगा। प्रीमियम हो गया सेवेंटी फाइव। आपने फिफ्टी में खरीदा था, सेवेंटी फाइव का प्रीमियम में बेचोगे, पच्चीस हजार रुपया कमा लो। समझे क्या? नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे मैंने सात सौ रुपया पे नहीं किया है, यहाँ पे मेरे को सात सौ पच्चीस रुपया नहीं मिलने वाला है। जो मैं गेम खेल रहा हूं ना, वो गेम ये प्रीमियम का खेल रहा हूं। प्रीमियम दिया था पचास पर शेयर, प्रीमियम मिलेगा सेवेंटी फाइव पर शेयर। ये मेरा बाइंग का रेट है, ये मेरा सेलिंग का भाव है। प्योरली जैसे ये पेन मैंने खरीदा पचास रुपए में, सेवेंटी फाइव में बेचा, हजार क्वांटिटी पेन का खरीदा था, हजार क्वांटिटी बेचा, सिंपल। यहाँ पे ये सात सौ, सात सौ पच्चीस खाली प्रीमियम डिटरमाइन करने में काम आएगा। सात सौ का खरीदना और सात सौ का, सात सौ पच्चीस का बेचने का मेरा औकात ही नहीं है। मैं एक आर्टिकल क्लर्क से बात कर रहा हूं, उसका खाक औकात होगा सात सौ रुपए का वो एक शेयर खरीदे। जा रे पढ़ाओ ही ना तुमको ऐसी चीज, तुम्हारा औकात पचास रुपए का है, तुम्हारे को देना भी उतना ही है। समझे क्या भाई, समझे क्या? करेक्ट। ऑप्शंस में आप प्रीमियम में ट्रेड करते हो, बट वो प्रीमियम का भाई का फ्लक्चुएशंस, प्रीमियम का फ्लक्चुएशंस किसके ऊपर डिपेंडेंट है? उसके शेयर के ऊपर। डेरिवेटिव मार्केट, मेन शेयर है अंडरलाइंग एसेट, बट उसका डेरिवेटिव है ये प्रीमियम ऑप्शन। समझे क्या? परफेक्ट त्रिपाठी जी, पचास रुपए में पचास रुपए का प्रीमियम देके बाय किया वन थाउजेंड, पचास इंटू वन थाउजेंड, पचास हजार रुपए देके one thousand quantity right to buy खरीद लिया सात सौ रुपए में। अब सात सौ पच्चीस हो गया है, प्रीमियम बढ़ गया, सेवेंटी फाइव हो गया, पच्चीस पर शेयर का फायदा हो गया, प्रीमियम पे बेच दो। उतना ही होगा, उतना ही होगा। अभी तेरा जितना भाव बढ़ा है, तेरा सात सौ का सात सौ पच्चीस हुआ तो प्रीमियम भी पच्चीस से बढ़ गया। समझ रहे हो तुम लोग? अब अगर समझो, अब अगर समझो, अब अगर समझो उल्टा गेम हो गया तो फर्स्ट जैन को तुम लोग ने रिलायंस लिया, तुमने सेवन हंड्रेड के बेभाव पे रुपीस, सेवन हंड्रेड रुपीस के भाव पे तुम लोग ने राइट टू बाय लिया। ये राइट टू बाय को क्या बोलते हैं? Call option.
ठीक है, तुम लोग को लग रहा है भाव बढ़ेगा, तुम लोग को लग रहा है भाव बढ़ेगा, तुम लोग ने मार्केट को पूछा कितना प्रीमियम है, मार्केट ने बोला पच-, पचास रुपए का प्रीमियम है, पचास रुपए का प्रीमियम है, पचास रुपए का प्रीमियम है। तुमने बोला ओके वन थाउजेंड क्वांटिटी खरीद लो, तुम मेरे जेब से गया पचास हजार रुपया, ये पचास हजार रुपए में तुम्हारे पास क्या राइट आया, to buy Reliance at seven hundred. Over a period of time तुम्हारा रिसर्च उल्टा पड़ गया। सेवेंथ ऑफ जैन को हुआ क्या पता है क्या, सेवेंथ ऑफ जैन को रिलायंस का भाव हो गया सिक्स हंड्रेड एंड एटी फाइव। अब मेरे को बताओ प्रीमियम का कितना हो जाएगा, इसका प्रीमियम कितना हो जाएगा, इसका प्रीमियम कितना हो जाएगा बताओ मुझे, बोलो बोलो, टेल टेल। इसका प्रीमियम अब हो जाएगा, ये पंद्रह रुपए से तेरा भाव कम हो गया ना, इसका प्रीमियम हो जाएगा पचास का थर्टी फाइव। अब आपको लग रहा है यार ये और नीचे ना चले जाए, थर्टी फाइव में बेच दे, आप इसको थर्टी फाइव पर शेयर में बेच दोगे, आपके अकाउंट में आ जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड। Because आपका जो प्रिडिक्शन था वो गलत पड़ा, आपने पंद्रह हजार का लॉस किया। पर जो भी ट्रेडिंग हुआ वो प्रीमियम में हुआ, जो भी ट्रेडिंग हुआ वो प्रीमियम में हुआ। समझे क्या? इधर पंद्रह रुपया गिरा, इधर पंद्रह रुपया गिरा, इधर तुम्हारा प्रीमियम का पंद्रह रुपया गिरा, प्रीमियम में ट्रेडिंग किया। अब थोड़ा और समझा क्या? वेट, थोड़ा और समझा क्या? सबको समझेगा, don't worry. Sarvesh थोड़ा पेशेंस रखना मेरे भाई, इसको आज एक ही दिन में है ना, इसको सर्वेश को राकेश झुनझुनवाला बनना है। अरे रुकना मेरे भाई, स्टेप बाय स्टेप जाएँगे ना यार, समझे क्या? क्योंकि उल्टा भी हो सकता है ना। अभी क्लियर एवरीबॉडी? आरती का एक अच्छा क्वेश्चन है, उसका भी मैं जवाब देता हूं। आरती बोल रही है कि सर मेरे को है ना सात सौ रुपए में फ्रीज नहीं करना है, मेरे को फर्स्ट जैन को, आरती बहुत ही ग्रीडी है, आरती बहुत ही लालची है, तुम्हारे डाउट से पता चलता है तुम कितने लालची हो। आरती बहुत ही लालची, आरती बोलती है सर मुझे तो है ना बहुत पैसा कमाना है, मुझे ये सीए वीए में इंटरेस्ट नहीं है, कौन इतना मेहनत करके सीए करेगा सर, इतना अच्छा ऑप्शन आप सिखा रहे हो, मैं इससे पैसा कमाना चाहती हूँ। आरती बोल रही है सर मेरे को पता है रिलायंस का भाव बढ़ने ही वाला है, आरती ने रिसर्च किया है, कॉन्फिडेंट है वो। अब आरती क्या बोलती है कि सर ये ना जो आप सात सौ रुपए, अभी जो मार्केट में सात सौ रुपए चल रहा है, आप जो ये सात सौ रुपए में करवा रहे हो ना मेरा राइट टू बाय को फ्रीज, ये आप सात सौ रुपए में मत करवाओ। आरती लालची बोल रही है, आरती बोल रही है मुझे ना ये राइट टू बाय चाहिए रुपीज सिक्स हंड्रेड में, मुझे ये राइट टू बाय चाहिए सर सिक्स हंड्रेड में, मैं सिक्स हंड्रेड में राइट टू बाय को फ्रीज करना चाहती हूँ, तो कर सकते हैं क्या? स्टॉक मार्केट बोलता है यस आरती कर सकते हो। Aarti ji stock market ready है आपके लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, खाली आपको अब यहाँ पे प्रीमियम पे करना पड़ेगा एक सौ पच्चीस रुपया।
सॉरी एक सौ पचास रुपया। <laughs> जब आप 700 का ले रहे थे तो आपको 50 प्रीमियम पे करना पड़ रहा था। अब आप होशियारी करके कम पे और करवा रहे हो क्योंकि आपको लग रहा है बढ़ेगा तो मैं ज्यादा कमा लूंगा। <laughs> समझ रही है आरती जी, समझ रही है, समझ रही है? अरे नहीं सर्वेश, ये सर्वेश बोल रहे हैं सर ये 35 का जो है उसको पुट ऑप्शन बोलेंगे क्या? अरे नहीं भाई, मैंने पुट ऑप्शन कहीं पे वर्ड यूज किया क्या? ये यही प्रॉब्लम है हाफ नॉलेज का। तुम लोग ने ना कहीं से सुना है पुट ऑप्शन, कॉल ऑप्शन या ये वो, तो अब तुम लोग को लग रहा है कि मैंने ना पुट ऑप्शन कहीं पे सुना है तो अब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये पुट ऑप्शन होगा, चल मैं पुट ऑप्शन घुसा देता हूँ। मैंने तुम लोग को क्लियरली बोला हुआ है, जब मेरा लेक्चर सुन रहे हो ना तुम लोग, दिमाग को कंट्रोल ऑल्ट डिलीट करके आओ यहाँ पे, क्योंकि तुम्हारा आधा अधूरा नॉलेज है ना मेरे लिए और बाकी लोगों के लिए बहुत भारी पड़ेगा। प्योरली ब्लैंक होके मेरे पास से सीखना है तो आओ, अदरवाइज मैंने आपको ऑप्शन दिया है, प्लीज, ठीक है ना? Because आप है ना दो चीज मिक्स करोगे और that will result in a disaster. Put option का मैंने नामो निशान नहीं लिया, तेरे को किसने बोला पुट ऑप्शन क्या होता है सर्वेश? मैंने तो कहीं पे कभी सिखाया नहीं, और मेरा तेरा तो दिमाग ब्लैंक है जब मैं ये पढ़ा रहा हूं। तो प्लीज यार होशियारी इधर मत करो, मैं बताऊंगा, होशियारी करने का भी मौका दूंगा, जब रियल ट्रेडिंग करोगे करो ना वहां पे होशियारी, कौन मना कर रहा है, बट अभी बीच में ये सब चीजें मत घुसाओ जो मैंने नहीं सिखाई है, because you are creating a confusion for yourself which I don't want. चलो ठीक है, समझ रहे हो क्या तुम लोग? अब यहाँ पे ये प्रीमियम का गेम चल रहा है, कॉल ऑप्शन का ही प्रीमियम। जब मेरा ये सात सौ रुपए का शेयर सिक्स एटी फाइव का हो गया तो मार्केट का प्रीमियम हो जाएगा थर्टी फाइव, और मैं फिर सोचूंगा अब ये और अगर ये सिक्स एट, समझो सुनो, सिक्स एटी फाइव का अगर ये रुपीज सिक्स सेवेंटी फाइव हो गया तो क्या हो जाएगा मेरा ये प्रीमियम, कहना इसे पच्चीस रुपया हो जाएगा, तब मैं पच्चीस रुपए में बेच पाऊंगा। बट उससे अच्छा मुझे लग रहा है नहीं नहीं अभी और नीचे नहीं जाने देना है, तो मैं उसको यहाँ पे ये प्रीमियम को फ्रीज करके उतने में बेच दूंगा। कॉल ऑप्शन ही खरीदा, कॉल ऑप्शन ही बेचा। समझे क्या, समझे क्या? बच्चा एवरीबॉडी इधर तक समझ में आया आपको? नो प्रॉब्लम सर्वेश सर ये थर्टी फाइव प्रीमियम कैलकुलेट करने का कोई ट्रिक है क्या? यस ट्रिक है, करेक्ट, वो सब मेथड अपन सीखेंगे।
और अभी ये तो मैंने एकदम परफेक्ट मार्केट बताया कि भाई 700 से 685 हुआ तो प्रीमियम एग्जैक्टली 50 से 35 पे आएगा। रियल मार्केट में इतना परफेक्टली मार्केट मूव नहीं करता है। रियल मार्केट में मूवमेंट कुछ और होगा, प्रीमियम कुछ और होगा, टाइम वैल्यू ऑफ मनी आएगा बीच में, तो वो सब चीजें और आएगी। बट पहले बेसिक फंडामेंटल समझ लो ना क्या हो रहा है, फिर उसके अंदर अपन तड़का डालेंगे ना। क्यों टेंशन ले रहे हो? पब्लिक को यही नहीं समझ में आता है, तड़का सीख लेता है सीधा, तो कैसे चलेगा? ये बेसिक समझा गया, लॉजिकली एफिशिएंट मार्केट में ऐसा होना चाहिए जो मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि हाँ कीर्तिमान पूछ रहे हैं sir if we we freeze the rate to buy at 700, why are we calculating profit और loss on the premium? Because you are not actually buying it. तेरे पास तो बाय करने का पैसा ही नहीं है, 700 इंटू 1000 तेरे पास बाय करने का पैसा ही नहीं है, तो ये तो खाली ऑप्शंस, तेरा ये out of the share market trading हो रहा है। यहाँ पे तू एक्चुअली शेयर होल्डर नहीं बनने वाला है, वो शेयर होल्डर बनना है तो कैश मार्केट में जा, तू ऑप्शन मार्केट में आया है खाली इसके मूवमेंट का फायदा उठाने के लिए। तो ये 700 का 750 हो गया, 700 का 725 हो गया, इसके मूवमेंट का फायदा उठाने के लिए तू आया है, जो प्रीमियम के थ्रू ही हो पाएगा, जो तेरे रियल शेयर के थ्रू नहीं हो पाएगा, क्योंकि फिर तो तू शेयर होल्डर बन जाएगा, फिर तो तुझे एक्चुअली पैसा देना पड़ेगा, लेना पड़ेगा, जो तेरे पास है ही नहीं। तू स्पेक्यूलेटर है, समझ, तू खाली वो मूवमेंट का फायदा उठाने के लिए आया है यहाँ पे, तेरे को मस्ती है। हाँ समझा क्या कीर्तिमान? करेक्ट प्रवीण त्रिपाठी, एकदम सही बोला तू, बहुत बढ़िया। तो ये तो अलग ही मार्केट चल रहा है मेरा, कैश मार्केट से घुसाओ मत, कैश मार्केट का भाव से मैं ये ऑप्शंस के प्रीमियम को ट्रेड करूँगा। डेरिवेटिव, कैश मार्केट मेरा अंडरलाइंग एसेट है, इसके भाव से मैं मेरे करेक्ट डेरिवेटिव्स के प्रीमियम, आई मीन ऑप्शंस के प्रीमियम का ट्रेडिंग करूँगा। करेक्ट, आर्टिकल्स वाला एग्जांपल। बस प्राइस फ्लक्चुएशन का फायदा लेना है। क्या बात कही है सर्वेश, बहुत बढ़िया, एकदम सही बोला। Are we clear everybody? Because here there was a right to buy, it is called as a call option. आप कॉल ऑप्शन या जिसको कहते हैं राइट टू बाय कब लेना चाहोगे? जब आपको लग रहा है फ्यूचर में भाव बढ़ने वाला है, फ्यूचर में भाव बढ़ने वाला है।
फ्यूचर में भाव बढ़ने वाला है। बीना ने कहा है कीर्तिमान 775 just to derive the premium, absolutely correct Beena, एकदम सही बोल रहे हो तुम लोग, एकदम सही ट्रैक पे जा रहे हो, मतलब मजा आ रहा है तुम लोग के क्वेश्चन एंड आंसर से मुझे समझ रहा है कि तुम लोग समझ गए। जब तुमको लग रहा है कि मार्केट बढ़ने वाला है। अब अपना और एक बात था कि एक तो मेरे को क्वांटिटी में नहीं खरीदना है, पैसा मेरे को 7 लाख रुपए नहीं डालना है, पर 1000 रुपए का शेयर खरीद लेना है, 1000 शेयर खरीद लेना है। तो मैं आया यहाँ पे ऑप्शंस में और मैंने एक्चुअली वो करके दिखाया। दूसरा मैंने बोला था कि अगर नीचे गिरने वाला हो तो मैंने देखा कि रिलायंस की का भाव आज की तारीख में चल रहा है 700 पर शेयर, या फिर चलो लेते हैं अडानी का एग्जांपल और अच्छा कनेक्ट करोगे। अडानी का भाव चल रहा है रुपीज 700 पर शेयर। हाइडनबर्ग रिसर्च जो एक कंपनी है, वहाँ पे तुम्हारा कोई फ्रेंड है जो काम करता है। हाइडनबर्ग रिसर्च में तुम्हारा कोई फ्रेंड है जो काम करता है, उस फ्रेंड ने आपको बोल दिया है सुन हमारी कंपनी ने रिसर्च किया है, ये जो अडानी का शेयर्स है ना उसमें भारी फॉल आने वाला है, क्योंकि हम लोग उसका सब स्कैम एक्सपोज करने वाले हैं, हाइपोथेटिकली बोल रहा हूँ, समझे क्या? तो हम लोग उसका सब स्कैम एक्सपोज करने वाले हैं, उसका सब स्कैम एक्सपोज होगा तो मार्केट में उसका शेयर का वैल्यू गिर जाएगा। तो अब आपको क्या लग रहा है अडानी का शेयर क्या होगा? अडानी का शेयर प्राइस इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? अडानी का शेयर प्राइस फ्यूचर में इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? करेक्ट, अडानी का शेयर प्राइस फ्यूचर में क्या होगा? डिक्रीज होगा। फ्यूचर में अडानी का शेयर प्राइस क्या होगा? करेक्ट, it will decrease. ऐसे टाइम पे you enter into something called as right to sell. अभी है ना स्ट्राइक प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस, ये सब बड़े-बड़े टर्म्स होते हैं, ये सब आएँगे, वो मैं आज आपको नहीं करा रहा हूँ। आज मैं आपको एक स्टूडेंट की तरह नहीं, एक फ्रेंड की तरह समझा रहा हूँ कि मार्केट में कैसे रियल में ट्रेडिंग होता है। फिर एक्सरसाइज प्राइस, स्ट्राइक प्राइस और वो सब चीजें बताएँगे जो आपको यूजुअली कंफ्यूज करती है, क्योंकि आप स्ट्राइक प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस से चीजों को कनेक्ट कर रहे हो। सही तरीका ये नहीं है। समझो ना, एज अ फ्रेंड समझो ना, मैं मेरे फ्रेंड को समझा रहा हूँ डेरिवेटिव मार्केट, समझो। और फिर बाद में जब मैं आपको स्ट्राइक प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस समझाऊँगा ना, आप बोलोगे सर समझ गया, एक सेकंड में समझ गया, जो कि कल के लेक्चर में होगा, मजा आ जाएगा देखना। आओ इधर आ जाओ। अब देखो, अब यहाँ पे शेयर प्राइस, आ, कीर्तिमान तेरा मैं आंसर देता हूँ। अब यहाँ पे शेयर प्राइस मेरे को लग रहा है डिक्रीज होने वाला है, तो मैं क्या करूँगा, मैं राइट टू सेल चाहूँगा। क्या भाव पे? At the rate rupees seven hundred पर शेयर। इसको प्यार से पुट ऑप्शन भी कहते हैं। अब मैं बोलूँगा कि भाव गिरने वाला है, मैं मार्केट को बोल रहा हूँ सुनो ना मार्केट 700 पर शेयर पे मेरा भाव फ्रीज कर दो कि कुछ भी हो जाए मैं अडानी के शेयर को सात सौ रुपए में बेच पाऊंगा। तो उसको बोला क्यों भाई, क्या भाई, ये क्या तुम्हारे पिताजी का मार्केट है क्या, तुम लोग जो, जो भाव पे चाहिए वो भाव पे बेच दोगे? अरे मार्केट पिताजी का नहीं है, तू प्रीमियम ले लेना उसके लिए। तो मार्केट ने बोला ठीक है, इसके लिए तेरे को पचास रुपए का प्रीमियम देना पड़ेगा। आपने बोला हाँ ठीक है, प्रीमियम ले ले पचास रुपए का, मेरे को one thousand right to sell दे दे अडानी के शेयर का एट सात सौ रुपया। मार्केट ने अब तो मार्केट ने बोला ठीक है पचास रुपए का प्रीमियम दे रहा है ना, तो दिया तेरे को, डन। अब एक्चुअली हिंडनबर्ग रिसर्च का रिपोर्ट आया और ये सात सौ रुपए गिर के हो गया, सात सौ रुपए गिर के हो गया rupees six hundred and fifty पर शेयर। मार्केट में मेरी चांदी, क्योंकि अब ये प्रीमियम हो जाएगा रुपीज हंड्रेड। समझे क्या? मैंने पचास में बाय किया था राइट टू सेल, मैं पचास सौ रुपए में सेल कर दूंगा राइट टू सेल, मुझे मिल गया पचास रुपए का फायदा इंटू वन थाउजेंड पर शेयर। इसको चाहिए ना मैं थोड़ा भाव कुछ और कर देता हूं ताकि वो फिफ्टी फिफ्टी के साथ कैमोफ्लाज ना हो जाए। समझो ये हो गया भाव, अ, six hundred and sixty, six hundred and sixty. तो अब ये प्रीमियम कितना हो जाएगा? प्रीमियम हो जाएगा नाइन्टी। तुम लोग एक शेयर के ऊपर कितना कमा लोगे? फोर्टी पर शेयर इंटू वन थाउजेंड पर शेयर, ये हो जाएगा रुपीज फोर्टी थाउजेंड। समझे क्या? <laughs> मेरे फ्रेंड को मैं फोन करके बोलूंगा ए thank you, हाँ thank you, तूने मुझे बता दिया, ए thank you, हाँ thank you. अब वो मेरा फ्रेंड मेरे को पहले से ही बोल देता, अब ये गिरने वाला है, मैं करता क्या? अब कीर्तिमान ने बोला सर शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकते क्या? शॉर्ट सेलिंग में है ना एक दो दिन में स्क्वायर ऑफ करना पड़ता है। अब ये रिपोर्ट आएगा दस दिन बाद। मैंने क्या किया है, मैंने ये राइट टू सेल का ऑप्शन ले लिया फर्स्ट जैन को, ये रिपोर्ट आया फिफ्टींथ जैन को, तो मेरे को तो टाइम चाहिए ना यार कीर्तिमान भाई। अगर मैं दो एक दो दिन में ही सब क्लोज करने वाला हूं तो शॉर्ट सेलिंग ठीक है, बट अगर वो मैं नहीं कर पाया तो मेरे लग जाएंगे, तो मेरे को वो शेयर एक्चुअली खरीदना पड़ेगा, मेरे पास पैसा ही नहीं है। उससे अच्छा ये है ना भाई, प्रीमियम पे करना मज्जा। <laughs> समझे क्या? समझे क्या? पैसा ही पैसा होगा। चलो अब एक क्वेश्चन आएगा, सर ये राइट टू सेल आप खरीद रहे हो, राइट टू सेल आप बेच रहे हो, सर क्या चल रहा है? बताता हूं मैं, वो भी बताता हूं। So right to sell at seven hundred का ऑप्शन, पुट ऑप्शन आप खरीद रहे हो प्रीमियम देके पचास रुपए में। अब ये पुट ऑप्शन एक अलग मार्केट है, तो पुट ऑप्शन में अगर कोई चीज गिरती है तो उसका प्रीमियम बढ़ता है, क्योंकि put option is a right to sell. मतलब आप तो सोच ही रहे थे कि मार्केट गिरे, मार्केट गिरा तो मतलब आपका दाव सही गिरा, तो प्रीमियम बढ़ेगा। ये एक अलग मार्केट है। कॉल ऑप्शन एक अलग है, तो कॉल ऑप्शन का अलग प्राइसिंग है, पुट ऑप्शन का अलग प्राइसिंग है। कॉल ऑप्शन का प्राइसिंग कब बढ़ेगा? जब मार्केट बढ़ते जाएगा तब कॉल ऑप्शन का प्राइसिंग बढ़ेगा। जब पुट ऑप्शन का प्राइसिंग कब बढ़ेगा? जब मार्केट गिरते जाएगा। तो इसका एक अलग वो है, तो उसमें जैसे जैसे प्राइस गिरते जा रहा है उस पुट ऑप्शन का वैल्यू बढ़ते जाएगा एंड वाइस वर्सा आल्सो। समझे क्या? दोनों में ऑप्शन खरीदना है प्रीमियम पे, दोनों में ऑप्शन बेचना है प्रीमियम पे। अ, अब पूछो मेरे को फरीन, क्या डाउट है तेरा? सर प्राइस डिक्रीज हुआ और प्रीमियम देख क्या है यहाँ पे, तू पुट ऑप्शन है, ये अलग मार्केट हो गया। अब पुट ऑप्शन का मतलब ही ये है कि you are expecting the market to go low. जब तू मार्केट को नीचे गिराना चाह रही है तभी तेरा अच्छा होगा। तो ये मार्केट ही बोलता है, ये पुट ऑप्शन ही बोलता है कि भाई नीचे गिरेगा तो वैल्यू बढ़ेगा, नीचे गिरेगा तो वैल्यू बढ़ेगा, तो प्रीमियम बढ़ गया, क्योंकि हमने जो सोचा था वैसा होगा। अब आप, आप सुनो क्या होगा पता है, मैं ये 90 में बेचूँगा ना, कोई और 90 में खरीद रहा है, कितने में खरीद रहा है कोई और 90 में, वो बोल रहा है कि भाई तू 660 पे 90 में बेच रहा है, बराबर है, तो कोई और ये 660 पे राइट टू सेल 660 को फ्रीज करके 90 पे खरीद लेगा। अब समझो ये 660 से 610 पे हो गया तो 140 हो जाएगा प्रीमियम, समझ रहे हो? उसने 90 में खरीदा था, वो 140 में आगे शायद और बेच दे, समझ रहे हो क्या? That's how the whole system works. अब इसको प्रैक्टिकली करेंगे तो और क्लैरिटी आएगा ना बच्ची, क्यों टेंशन लेते हैं, क्यों टेंशन लेते हैं, हूँ ना मैं। Are you understanding? थोड़ा थोड़ा, पूरा पूरा। अब उल्टा हुआ तो, अब उल्टा हुआ तो, अब उल्टा हुआ तो क्या करते हैं देखो, अब उल्टा हुआ तो शायद समझेगा। इधर देखो, अडानी का शेयर है, 700 रुपए का शेयर है,
नहीं तो आप
समझो समझो समझो, उल्टा हो गया। आ, अब मतलब समझो आपका लग रहा है कि शेयर प्राइस डिक्रीज होने वाला है, आपके फ्रेंड ने आपको फोन किया, आपके फ्रेंड ने आपको फोन करके बोला ये भाई मैं हाइडनबर्ग रिसर्च में काम कर रहा हूँ, तेरे को पता है क्या अडानी का मार्केट है ना गिरने वाला है शेयर प्राइस, तू पुट ऑप्शन ले ले। आपने बोला ये हाँ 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 चल चल चल, राइट टू सेल ले लिया आपने at the rate rupees seven hundred पर शेयर। आपने मार्केट को बोला भाई कुछ भी हो जाए मैं 700 रुपए में शेयर बेचेगा, उसका मेरे पास एक राइट है वैसा। अब ये आपने दे दिया प्रीमियम इसका 50 रुपया, 50 रुपए का आपने इसका प्रीमियम दे दिया। अब सुनो, अब तुम लोग मुझे बताओगे अब ये क्या हुआ पता है क्या, हाइडनबर्ग का रिसर्च 3 महीने तक आया ही नहीं और आपका 3 महीने तक का ही वो आपने पीरियड का पुट ऑप्शन लेके रखा था, इसको पुट ऑप्शन बोलते हैं। थिरानी जी इसको पुट ऑप्शन बोलते हैं। ओ भाई जी हाँ। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, ये मार्केट में अडानी का भाव बढ़ गया और हो गया रुपीज 730 पर शेयर। आप मेरे को बताओ आपके राइट टू सेल का प्रीमियम कितना हो जाएगा? आपने पुट ऑप्शन लिया है, मतलब आप सोच रहे हो मार्केट गिरेगा बट बढ़ गया। पुट ऑप्शन का प्रीमियम आपने जो 50 रुपए की चीज खरीदी थी उसका वैल्यू कितना हो जाएगा, आप मुझे बताओ कितना हो जाएगा।
Absolutely correct, it will become rupees 20। एकदम सही जा रहे हो अब आप। अब ये 20 रुपए का हुआ, अब आपको लग रहा है कि भाई और नीचे जा सकता है प्रीमियम और, और ऊपर जा सकता है, 730 का 750 भी हो जाएगा, मेरा प्रीमियम और ये हो जाएगा, तो आप बेच भी सकते हो, आपको जो करना है कर सकते हो। आपने बेसिकली यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे सेल कर दिया। The best part about options is that the loss is limited to the extent of premium. आपने 7 लाख के शेयर का बाइंग और सेलिंग कर दिया, बट आपका loss is restricted to the premium. समझे क्या? प्रीमियम से नीचे अब क्या ही जाएगा? आपने पचास हजार रुपया, पचास रुपया प्रीमियम दिया है, ज्यादा से ज्यादा घिस घिस के वो जीरो हो जाएगा, गेम खत्म। हुआ है मेरे साथ ऐसा, कितनी बार हुआ है, मतलब प्रीमियम जीरो हो गया है, गया पूरा पैसा डूबा, बट प्रीमियम जितना ही डूबा, चालीस चालीस चालीस। चलो now guys please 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 everybody बताओ, ए समझी गुरु, अब मेरे को पूछो फरीन और किस किस को क्या क्या डाउट था, आ, वीना जो भी है प्लीज एकदम बता दो। हाँ अब चंदन बोल रहा है कि सर तो यहाँ पे मैं राइट टू बाय भी कर सकता हूँ ना, लॉस कम करने के लिए, बिंदास कर, उसको बोलते हैं स्ट्रेटेजी, उसको बोलते हैं स्ट्रेटेजी, तो तू वो भी कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट फिलहाल मैं तो उसको प्लेन वनीला रख रहा हूँ, तू उसमें स्ट्रेटेजी घुसा रहा है तो घुसा सकता है। चलो, अ, पारमी का एक डाउट आया है, let's see. Sir in last case if I, if I enter into right to sell at 800 then premium will be 150, correct, and we sell at 660, therefore we will get a premium of 190, therefore we will get a profit of 40, remains same. Absolutely correct Parmi, absolutely correct Parmi, एकदम correct. Then what is the purpose of buying at high premium, वो समझेगा, उसके लिए थोड़ा सा टाइम दो, सब समझाता हूं क्या होगा, बट फिलहाल के लिए कोई भी प्रीमियम पे लो, तुम लोग को अगर मार्केट नीचे गया तो उतना प्रीमियम मिलेगा, मार्केट ऊपर गया तो उतना लॉस होगा। That is what your फिलहाल understanding is. Are we clear everybody? बोलो बोलो, चल चल। चलो अब एक ट्रेड मारे क्या, शायद ट्रेड मार के और क्लैरिटी आएगा। आ, और जितने भी लोग हैं यहाँ पे प्लीज कंफर्म करो तुम लोग को क्या डाउट है, वो मैं पहले कैप्चर कर देता हूं और फिर मैं ट्रेड पे ऊपर जाऊंगा और ट्रेड मार के आज का सेशन अपन क्लोज कर देंगे। सब लोग का जवाब चाहिए। पारमी ने यस बोल दिया है, सर्वेश ने हाँ बोल दिया है, जानवी ने, अरविंद ने, अदर्स एवरीबॉडी प्लीज।
दो मिनट देखो और बोलो मुझे। मस्त, क्या बात है वीना, अदर्स, वाह क्या बात है। और ये अलग सिस्टम है पढ़ाने का, ऐसा आपको कोई बताएगा नहीं। क्यों बताएगा? क्योंकि यूजुअली तो पब्लिक बताएगा आपको स्ट्राइक प्राइस क्या है, एक्सरसाइज प्राइस क्या है। हटा सावन की घटा, अपन एकदम बेस लेवल से मेरे बनिया दोस्त को मैं सिखा रहा हूं वैसे सिखाऊंगा। अब मेरे दोस्त को मैं एक्सरसाइज प्राइस, स्ट्राइक प्राइस ये सब वर्ड यूज करूंगा, सीधा देगा अरे अबे भाई ये सब होशियारी किसी और के सामने ठोक, मुझे क्या है रियल में हो रहा है वो बता, वो तुम्हारे के साथ हार्ट टू हार्ट शेयर किया है, समझे? गेम पूरा प्रीमियम का है, वो समझे क्या? गेम पूरा प्रीमियम का है, यस, बेस लेवल से लिया है, गेम पूरा प्रीमियम का है, गेम पूरा प्रीमियम का है। अब सुनो, मुझे बताओ, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाने वाला है तो आप क्या लोगे? तो आप क्या लोगे? अरे वाह, फरीन ने बोला understood perfectly, thank you Fareen ji. अगर आपको लग रहा है, सब लोग ने बोला कि यार सबको समझ गया, थैंक यू सो मच। अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाने वाला है, आप क्या लोगे? बोलो। सब लोग ने सही आंसर दिया है। डेरिवेटिव्स के पहले घंटे में आप लोग ये डिसाइड कर पा रहे हो कि आपको कॉल ऑप्शन लेना है या आपको, अ, पुट ऑप्शन लेना है। इससे बड़ा अचीवमेंट कुछ भी नहीं है। पैट ऑन योर बैक, सच्ची बोल रहा हूं, अपने आप के लिए ताली बजाओ। Brilliant, everybody has given the right answer. Sir we will try to take a right to buy, जिसको अब अपन प्यार से कहते हैं कॉल ऑप्शन। अगर मेरे को लग रहा है मार्केट डिक्रीज होने वाला है तो मैं क्या करूंगा? तो मैं क्या करूंगा? Correct, I will take a right to sell, I will take a put option. समझ गए? <laughs> Gotcha everybody, gotcha, yes sir, perfect, एकदम ऑन ट्रैक हो आप लोग। लेट मी टेल यू, एकदम ऑन ट्रैक हो। और मैं आपको बता दूं, मैंने इसमें ना बहुत पैसा कमाया भी है, मैंने इसमें बहुत पैसा गवाया भी। तो नेट नेट शायद थोड़ा पॉजिटिव होगा या शायद नेगेटिव होगा, पता भी नहीं मुझे अभी। मैं ज्यादा, मेरे पास टाइम नहीं रहता है ना, तो मैं करता नहीं हूँ। जब भी, भी मैंने टाइम देके किया है ना इन्वेस्ट, इसमें मैंने कमाया है। बट जब भी, भी मैंने बोलते ना खुजली आई और किया, और फिर बाद में मैंने देखा है मैंने लॉस ही किया है। और आप बिलीव नहीं करोगे, I swear on you guys, literally 9:30 को मार्केट समझो स्टार्ट हुआ, 9:31 को मैंने देखा है मेरे को फायदा दिख रहा है 55,000 का, 9:45 को मैं देख रहा हूं मेरे को लॉस आ गया है 1,000 का। इतना वॉलेटिलिटी है इस मार्केट में। 55,000 प्रॉफिट, मैंने सोचा चल बेच देता हूं, 55,000 का प्रॉफिट है 9:31 को। फिर मैं बोला छोड़ ना, थोड़ा वेट करता हूं ना, थोड़ा वेट करता हूं ना, with in half an hour, with in half an hour वो लॉस में कन्वर्ट हो गया 1,000, फिर वो और लॉस बढ़ते गया। ऐसा भी दिन देखा है मैंने। So next, next level, yes yes, तालियां बजती रहनी चाहिए। यस वीना, एब्सोल्युटली करेक्ट, ये वीना बात। अरे यार फरीन, ये वीना का ही खाली जोश क्यों है, सब में ये जोश चाहिए यार, एक नंबर जोश है मेरा। चलो एवरीबॉडी, अभी क्लियर एवरीवन इधर तक? चलो अब करें मार्केट से डीलिंग करें अपन लोग, क्या बोलते हो पब्लिक? ट्राई करें मार्केट से थोड़ा डील करने का। इधर तक सब लोग एकदम परफेक्ट समझ गया है, सही है, एकदम क्लियर है। चलो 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 अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस। चलो अब कहानी को आगे बढ़ाएंगे। अ, धनंजय पूछ रहे हैं सर आप बोल रहे हो स्टडी करना चाहिए, कौन सा मटेरियल रिफर करना चाहिए? संकल्प मटेरियल ही है, क्यों टेंशन ले रहा है भाई, अपन सब करेंगे, टेंशन मत ले। चलो अब ट्रेड मारने का टाइम आ गया है, सौदा मारने का टाइम आ गया है, मुझे सबका अटेंशन चाहिए और सौदा मार लेंगे आज, उसके बाद आज का सेशन मैं क्लोज कर दूंगा, टेंशन मत लेना। बस मुझे एक बार देखने दो मेरे अकाउंट में पैसा है कि नहीं, वरना भरवाना पड़ेगा। ओ भाई अकाउंट में फंड्स लो, ट्रेडिंग बैलेंस जीरो है, कोई बात नहीं, 2 मिनट में मैं फंड भरवा देता हूँ यार, तुम लोग के लिए जान भी हाजिर है, फंड तो बहुत छोटी सी चीज है। चलो सो अब अपन लेते हैं, अब अपन लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद स्टार्ट करेंगे actual trading of call option and put option. Are you ready? Game खेलना किसमें है? गेम खेलना है प्रीमियम में, गेम खेलना है प्रीमियम में। क्या आप छोटा सा ब्रेक लेके मेरे को मिलेंगे? चलो मिलते हैं, मैक्स 5 मिनट का ब्रेक, 5-10 मिनट का break, and will be back right after a short break. चलो भाई स्टार्ट करते हैं अब ट्रेडिंग। सो मोटा मोटी अपने को समझ गया, देखो कैश मार्केट में तो ट्रेडिंग अपन सबने किया है या अपने को पता है कि भाई कैसे खरीदना है और कैसे बेचना है। भाई शेयर खरीदो शेयर बेचो, मतलब नो रॉकेट साइंस, 5 साल का बच्चा भी कर सकता है। बट ये ऑप्शंस है, इसमें प्रीमियम का गेम है, ये आप लोग भी फर्स्ट टाइम कर रहे हो। तो चलो आओ समझने की कोशिश करते हैं।
Everybody with our trading. So, अब यहाँ पे देखो मार्केट लाइव चल रहा है, आप देख सकते हो निफ्टी सेंसेक्स। निफ्टी और सेंसेक्स क्या होता है वो मैं आपको बता चुका हूं। अब आ, बीच में किसी ने मुझे पूछा कि सर बैंक निफ्टी क्या होता है, तो निफ्टी क्या होता है, top large cap 50 top large cap companies का weighted average is your Nifty. वैसे ही बैंक निफ्टी क्या होता है, इंडिया की टॉप 12 बैंक्स का weighted average is bank Nifty. इसमें एसबीआई, एचडीएफसी, एचडीएफसी का 27% है, आईसीआईसीआई का 23% का वेट है, बाकी अलग-अलग कंपनीज का अलग-अलग, अ, वेट्स है। उस हिसाब से ये पूरा वेट करके बैंक निफ्टी बनाया। वैसे ही अगर मेरे को कल उठ के बनाना है फार्मा निफ्टी तो मैं बना सकता हूं क्या? हाँ, तो जितनी भी मेरे निफ्टी, I mean जितने भी मेरे मार्केट में टॉप फार्मा कंपनीज है उनका मैं एक वेटेड एवरेज बना दूंगा, बन जाएगा फार्मा निफ्टी, वैसा करके, समझे? सो उसको कहते हैं बैंक निफ्टी, निफ्टी। अब मैं तो निफ्टी का मतलब Nifty is god for me, Nifty सब कुछ अपने लिए, निफ्टी से सबसे बेस्ट चीज आप कर सकते हो। सो आओ निफ्टी का आप ट्रेडिंग मैं आप लोग को बताता हूं। आप मेरे को बताओ कि अभी, अब देखो दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है कि मैं स्टॉक में ट्रेडिंग करूं, सुनो, एक होता है कि मैं रिलायंस का कॉल ऑप्शन, रिलायंस का कॉल या पुट परचेज करूं, इसको कहते हैं स्टॉक ऑप्शन ट्रेडिंग, इसको कहते हैं स्टॉक ऑप्शन ट्रेडिंग, मतलब शेयर का जो ऑप्शन है उसका मैं ट्रेडिंग कर रहा हूं। दूसरा होता है से फॉर एग्जांपल मैं निफ्टी का कॉल और पुट बाय करूं, मैं यूजुअली निफ्टी में ही खेलता हूं, तो कॉल पुट बाय करूं किसका, निफ्टी का, क्योंकि निफ्टी के कॉल पुट में ना वॉल्यूम होता है। सो मैं निफ्टी का जब कॉल या पुट बाय या सेल करता हूं, it is called as index option trading. Nifty एक इंडेक्स है, निफ्टी क्या है, एक इंडेक्स है, तो इंडेक्स ऑप्शंस ट्रेडिंग, समझे क्या? तो बोलो स्टॉक ऑप्शन ट्रेडिंग करना है या इंडेक्स ऑप्शन ट्रेडिंग करना है, जैसा तुम लोग बोलो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, I am comfortable with both of them. मैंने तो दोनों ने कमाया भी है, दोनों में गमाया भी है, क्या बोलूं आपको बताओ, जैसा प्रजा बोलेगी राजा वैसा ही करेगा। So let's open the account. Uh, मेरे आईपैड पे ओपन किया है, I am not sure whether मैं इसमें ट्रेडिंग कर पाऊंगा कि नहीं, बट मैं आपको पूरा एक एंड टू एंड आइडिया दे दूंगा। चलो, तो कोई भी एक, अभी सुनो, ऑप्शंस ट्रेडिंग हर एक कंपनी का नहीं होता है, जो मेजर अच्छी कंपनीज होती है उन्हीं का ऑप्शंस ट्रेडिंग होता है। चलो अब आप बताओ, दोनों में करेंगे, क्या बात है, सही बात है भाई, तुम्हारा थोड़ी कुछ जा रहा है, पैसे तो मेरे जा रहे हैं। आप बोलोगे सर हमने फीस दिया है, फीस तो आपने पढ़ाने का दिया है, आज तो अपना दूसरा सेशन है फ्रेंडली वाला। चलो फ्रेंड्स में कहाँ कोई हिसाब रखता है यार, तुम्हारे लिए दो पांच हजार रुपए का लॉस कुर्बान, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, प्रॉफिट भी तो हो सकता है, let's see. चलो कोई भी एक कंपनी का नाम बोलो, बड़ी कंपनी का नाम बोलो, कोई भी एक बड़ी कंपनी का नाम बोलो। चलो देखो इधर मेरा निफ्टी का मैंने ओपन किया हुआ था, निफ्टी का बताऊं, ये देखो निफ्टी, जैसे ही मैंने निफ्टी टाइप किया तो ये देखो दिख रहा है इधर, दिख रहा है इधर सीई मतलब कॉल का expiry, call option, PE put का expiry, put option. 2 Feb 2023 को ये एक्सपायर हो जाएगा। अब usually expiry is always on a Thursday, expiry is always on a Thursday. तो सेकेंड फेब को आप लोग देखोगे तो एक थर्सडे है क्या? The answer is yes. ठीक है, तो सर्वेश कुछ पूछ रहा था, तो भाई ये मेरा सेकेंड फेब का एक्सपायरी है, मैं 16,900 पे राइट टू बाय फ्रीज करना चाहता हूं। अब मार्केट बढ़ेगा देन इन दैट केस मेरा प्रीमियम बढ़ेगा, मैं फायदा करूंगा, अदरवाइज लॉस। सबसे पहला चीज अपने को जो यहां पे लिखना है कि कौन सा अपन लोग ऑप्शंस का, स्टॉक का ऑप्शंस ट्रेडिंग कर रहे हैं या, अ, इंडेक्स का ऑप्शंस ट्रेडिंग, बोलो जल्दी। टाटा से शुरू करना है, चलो नहीं नहीं अडानी में नहीं, टाटा में करते हैं, चलो टाटा से शुरू करते हैं। ठीक है, सो सबसे पहले कौन सा टाटा का लेते हैं अपन, टामो, ये देखो ये रहा टाटा मोटर्स का ऑप्शंस दिख रहा है आपको यहाँ पे, 23 फेब का एक्सपायरी दिख रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, 23 फेब को देखो थर्सडे है क्या, हाँ देखो 23 फेब को थर्सडे, सो एक्सपायरी कभी होता है, थर्सडे को होता है। चलो टाटा से लेते हैं। सो टाटा का कॉल ऑप्शन मेरे को यहाँ पे दिख रहा है 63 रुपीज के प्रीमियम पे चल रहा है। अब टाटा का भाव देखो कितना चल रहा है, टाटा मोटर्स का भाव देखो कितना चल रहा है, जल्दी देखो टाटा मोटर्स का भाव कितना चल रहा है। देखो इसमें ज्यादा है ना डेटा वॉल्यूम अवेलेबल नहीं है इट सीम्स, कोई बात नहीं, <clears throat> बाय करेंगे अपन। हाँ मुझे बताओ आप टाटा का भाव कितना चल रहा है। हम्म, चलो इसका बहुत ज्यादा ये हो जाएगा, लॉट साइज है ना टाटा का है 1425। सो मुझे अगर इसका एक लॉट भी खरीदना है तो मेरा 90,000 रुपीज चले जाएगा। तो मेरे हिसाब से थोड़ा छोटा वाला लेते हैं, थोड़ा छोटा वाला लेते हैं, क्या बोलते हो? हम्म, कोल इंडिया का कॉल ऑप्शन है, अच्छा ये भी इतने में बिक रहा है, क्या बात है। हम्म, चलो सो अब एक छोटा वाला कोई लेते हैं, वो मैं आपको बता दूं, रुको। चलो निफ्टी लेते हैं अपन, निफ्टी से चालू करते हैं। निफ्टी अपना फेवरेट है यार, शादी निफ्टी से हुआ है यार, तो वो घर वाली है, बाहर वाली पे क्यों नजर डलवा रहे हो। चलो तो निफ्टी से चालू करता हूं मैं। निफ्टी, अच्छा मुझे सुनो, बताओ क्या लग रहा है, ऊपर जाने वाला है मार्केट या नीचे? उस हिसाब से कॉल और पुट पता करे ना, वो तो बताओ पहले, बताओ, बोलो बोलो। गूगल गूगल छोड़ो, तुम्हारा भाई गूगल है, इधर देखो, मेरे को देखो, बोलो निफ्टी का आप लोगों को क्या लग रहा है, मार्केट यहां से ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा? बोलो, बुलिश या बेरिश हो तुम, हर्षद मेहता या मनु मनेक? नहीं, will go with Nifty. अब बोलो ऊपर जाने वाला है मार्केट या नीचे, क्या लग रहा है? सेंटीमेंट देखे क्या लग रहा है? सेंटीमेंट तो डाउन का दिख रहा है, देखो पुट का दिख रहा है, सेंटीमेंट तो डाउन है, मार्केट डाउन है, पुट लेते हैं, पुट लेते हैं, क्या बोलते हो? ठीक है चलो मैं निफ्टी का पुट लेने जा रहा हूं, ध्यान से देखेंगे सब लोग। अच्छा एक्सपायरी थोड़ा आगे का लेता हूं मैं, तुम लोग को एक्चुअली वोलेटिलिटी तो अभी दिखेगा। अच्छा अभी निफ्टी कितना चल रहा है, कहीं पे लिख देते हैं, 17,600 चल रहा है अप्रोक्सीमेटली, हाँ 17,594, वो 17,600 मैं लिख देता हूं। तो अभी मार्केट, निफ्टी मार्केट कितना चल रहा है, 17,600 अभी निफ्टी चल रहा है। ये इसका करंट प्राइस है भाई, ये निफ्टी चल रहा है एक्चुअल में, उसका एक्चुअल शेयर मार्केट में, कैश मार्केट में उसका चल रहा है, ठीक है। अब अपन लोग लेने जा रहे हैं इसका पुट ऑप्शन, क्योंकि हमको लग रहा है मार्केट गिरेगा, क्योंकि मार्केट सेंटिमेंट ऐसा ही दिख रहा है। So we have a right to sell. तो हम कितने पे फ्रीज कर रहे हैं वो अमाउंट, वो अभी मैं दिखा रहा हूं तुम्हारे को। सो ये देखो मेरे पास निफ्टी के बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। पीई देखना, अभी निफ्टी में पीई देखना, अपन लोग पुट ऑप्शन ले रहे हैं, ठीक है। निफ्टी, ये लो निफ्टी आ गया, निफ्टी का पीई 16,100 का, मतलब क्या आपको लग रहा है कि मार्केट 17,600 से गिर के 16,100 पे आएगा? तो आपको राइट टू सेल मिल रहा है 16,100 पे, वैसा तो 16,100। अब कौन सा पुट लेना है वो अपने ऊपर, 16,100 का भी है, 150 है, 16,200 का भी है। निफ्टी में बहुत ऑप्शंस होते हैं। तो समझो मैं ये लेता हूं, तो देखो अब ये एक्सपायरी के आसपास में है ना, तो इसके लिए इसका भाव इतना कम है। देखो तुम जैसे गरीबों के लिए ये है 2 रुपए का एक। अब मैं इसको बाय भी करूंगा तो मेरा टोटल जाएगा कितना पता है, खाली 135 रुपीज, इससे ज्यादा तो मेरा ब्रोकरेज लग जाएगा।
बराबर है। बट क्या 16,200 होगा क्या? The answer is no. 16 कहां पे 16,200 होगा? अभी भाव चल रहा है 17,600 और वो भी दो दिन बाकी है एक्सपायरी को, तो दो दिन में कोई 16,200 तो होगा नहीं। इसके लिए तुम लोग यहाँ पे देखोगे तो वॉल्यूम ही नहीं है और इसके लिए दो रुपए में वो मिल रहा है, समझ रहे हो तुम लोग? वैसा इसका सिस्टम है। बट अब अगर जितना मैं 16,900 के पास जाऊंगा, जो उसका अभी भाव चल रहा है अभी सिक्स सेवन, सॉरी, जितना मैं 17,600 के पास जाऊंगा उतना निफ्टी का प्रीमियम बढ़ते जाएगा, उतना निफ्टी का प्रीमियम बढ़ते जाएगा। ये देखो अभी मैं 17,100 पे भी आऊंगा तो प्रीमियम बढ़ेगा। चलो मैं एकदम आगे जाता हूं, मैं दूसरा वाला डेट का लेता हूं कोई। जितना मैं उसके पास जाऊंगा ना उतना प्रीमियम बढ़ेगा। अभी कितना चल रहा है? 17,600, 17,600 पे जाते हैं आसपास। चलो ये रहा 17,550 का पुट ऑप्शन मैं देता हूं, हाँ 130.95 पे है। चलो ये लेने की कोशिश करते हैं, ठीक है। स्टार्ट कर रहा हूं, अभी का भी बाय करके अभी का भी सेल भी कर दूंगा, लॉस तो लॉस, फायदा तो फायदा, देखा जाएगा। बाय करने की कोशिश कर रहे हैं अपन, एक लॉट 6600 प्लस चार्जेस, चार्जेस मेरा कितना लगने वाला है? तो मेरा ये 51.54 का चार्जेस लगेगा। दिखा उधर। अच्छा वन लॉट इंटू 132.2 में मैं ट्रेड कर रहा हूं। अच्छा उधर तुम लोगों को दिख रहा है इसका लॉट साइज कितना है? 50 का लॉट साइज है, 50 का लॉट साइज है, दिखा? चलो ठीक है, all the best to everyone. अच्छा अब इसमें दो होता है, कैरी फॉरवर्ड या इंट्राडे। अपन कैरी फॉरवर्ड वाला कर रहे हैं कि अगर इधर कुछ ऊपर नीचे लगा तो अपन नेक्स्ट एक्सपायरी में इसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे। Let's see. अब, अब इधर होता है लिमिट और इधर होता है मार्केट। मार्केट मतलब मैं जो रेट डालूंगा वही रेट पे वो खरीदेगा मार्केट से, और सॉरी मार्केट का मतलब जो भी रेट चल रहा है वो रेट पे वो उठा लेगा, और लिमिट का मतलब होता है मैं जो रेट डालूंगा ना वही रेट पे वो आएगा। लिमिट का मतलब जो रेट मैंने डाला वही रेट पे वो उठाएगा। अगर वो रेट मार्केट में नहीं है तो वो उठाएगा ही नहीं, अगर वो रेट है मार्केट में तो वो रेट पे उठाएगा। दूसरा होता है मार्केट। अभी अपने पास टाइम नहीं है तो मार्केट में जो रेट चल रहा है वो रेट पे मैं उठा लूंगा, जो रेट चल रहा है। तो मार्केट में भी क्या रेट चल रहा है तुम लोगों को प्रीमियम कितना दिख रहा है, प्रीमियम कितना दिख रहा है 17,600 की जो चीज है उसका प्रीमियम कितना दिख रहा है? डर लग रहा है तुम्हारे को कि मेरे को? <laughs> ये तो एग्जाम जैसा फीलिंग आ रहा है। अरे तुम लोग तो इमोशनल हो गए, पहली बार कर रहे हो ना, कोई भी चीज पहली बार करते हो तो थोड़ा एक्साइटमेंट एंक्शियसनेस अलग ही लेवल का होता है। I can understand. Yes, 6000 तुम्हारे नाम पे 1 2 3 शॉट डाल देंगे। अभी देखो मार्केट प्राइस कितना चल रहा है, देखो कितना वॉलेटिलिटी है, कितना फटाफट। अभी किसी ने 130 बोला, 131.1 हो गया, 130.95 हो गया। अब वो 130 में खरीद लिया होता, 131 में बेच देते, फायदा हो जाता। That's how it is. पैसों का मामला है, सही बात है। 131.9 थोड़ा सा कम होने दूं क्या? ओए, देखो मार्केट बढ़ते जा रहा है यार, 131.95, 132.35 हो गया। ओ बॉय, अपने ओ शिट, 133, देखो तुम्हारे सामने 129 था, 134 हो गया। सोचो अब 129 में खरीद के 134 में बेच दिया होता, 5 पर, अ, शेयर का profit multiply by 50, 250 on the spot एक मिनट में कमा के बाहर। सोचो वन, अरे यार 135 पे पहुँच गया ये। मैंने बोला था ना एक झटके में चेंज हो जाता है ये गेम। ये देखो आपके सामने, अभी देखो कितने में बिक रहा है, 134 में बिक रहा है। शख्स यार बढ़ गया। 129 तब था तब खरीद लेना चाहिए था अपने को। ये ऐसा ही होता है मार्केट में यार। अरे पारमी, कोई भी ऑप्शन हो, तू मार्केट प्राइस पे खरीद रही है और ये मार्केट प्राइस चेंज हो रहा है, मतलब मार्केट और नीचे जा रहा होगा कहीं उधर, इसके लिए मार्केट इतना ऊपर नीचे हो रहा है। ये चल 132 पे आया, मैं खरीद लेता हूँ, अभी ज्यादा सोचता नहीं। 1 2 3 गो फॉर इट। ये देखो इधर मार्जिन रिक्वायर्ड कितना फटाफट चेंज हो रहा है। I am confirming it, okay, in your name I am order submitted, order has been submitted. और मैं यहाँ पे लॉस पे चल रहा हूँ 50 रुपीज के, 7.5 रुपीज का प्रॉफिट, 52.85 का प्रॉफिट, 102। <laughs> ये देख रहे हो, ये क्या करूँ, बेच दूँ? हाँ वो प्रीमियम था जितने में मैंने खरीदा। ये देखो 133 के एवरेज प्रीमियम पे मैंने खरीदा है, अभी 65, 87.5 का मेरे को प्रॉफिट मिल रहा है। क्या करूँ, बेच दूँ ना? 85 का गेन हो रहा है, 150 का गेन, 110 का गेन, वन थ-, one forty, one forty two point five का गेन। क्या करूँ, बेच दूँ तुम लोग के सामने तो प्रॉफिट हो जाएगा उतना, निकल लेते हैं। चलो सो 200 का गेन, एंड मैं यहाँ पे करता हूँ एग्जिट, मैं मार्केट पे करता हूँ exit, and order placed and executed, total gain 47.5, उससे ज्यादा का मेरा ब्रोकरेज लग गया। एनी विच केस, ओके, तालियाँ। आप लोग ने आज एक ऑप्शंस ट्रेडिंग किया है। For the first time in history we have done a live trading. अब यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाता हूँ ऑर्डर हिस्ट्री। 133.3 में मैंने खरीदा, 134.25 के प्रीमियम में मैंने बेचा। सुपर, कैसा लग रहा है तुम लोग को? नहीं, ब्रोकरेज ऑलमोस्ट इतना ही था जितना मेरा प्रॉफिट था। सो इन शॉर्ट 0-0 पे गेम निकल गया। मजा आया? और एक करना है? <laughs> कुछ चीजें ऐसी होती है जो एक बार करते हो फिर लगता है यार वी नीड मोर। ये देखो टोटल बाय वैल्यू था आपका triple six five, sell value है 6712.5। आपने ऑप्शंस कैरी फॉरवर्ड ऑप्शंस खरीदा आपने 133.3 पे, अपन ने ऑप्शंस बेचा 134.25।
Once more. शुरू मजबूरी में किया था, अब मजा आ रहा है, हैं, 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 हैं? भाई साहब गजब है। सो, जैसा मैंने आपको फर्स्ट डे पे प्रॉमिस किया था कि अपन लोग लाइव ट्रेडिंग करेंगे, ऑप्शंस का लाइव ट्रेडिंग करेंगे, and we did it, we did it guys, awesome. हाँ हाँ, जब अपन क्लिक कर रहे एवरी मिली सेकेंड पे चेंज हो रहा है ये तो। कॉल बाय करें, चलो कॉल बाय करते हैं, नो प्रॉब्लम। चलो एक बार अभी कॉल बाय करते हैं अपन, ठीक है। ये अपन लोग ने पुट बाय किया था, अभी अपन लोग कॉल बाय करते हैं। चलो आओ, अगेन होम पे जाता हूं मैं, मैं यहाँ पे आता हूं, निफ्टी डालता हूं मैं, निफ्टी। चलो Nifty option, call option buy करना है अपने को, तो सीई दिखेगा आपको, 107.2 का भाव दिख रहा है। रैंडमली मैं ले रहा हूं अभी, ज्यादा दिमाग नहीं लगा रहा हूं। 1 2 3, सीध देखो 50 साइज का लॉट है, सेट लिमिट प्राइस नहीं, मैं मार्केट पे बाय करूंगा तो मार्केट लिख देता हूं। 5360 का उसका मार्जिन रिक्वायर्ड, वो मेरा उतना चार्जेस लगने वाला है। So 1 2 3 place buy order, yes buy order, confirm, confirm, वो मेरे से ऑर्डर सबमिट हो चुका है। 42.5 का लॉस, 5 का प्रॉफिट, 10 का लॉस, 17 का प्रॉफिट। ये देखो, ये देखो, ये अपन लोग ने कॉल ऑप्शन लिया है। 97, 110 का फायदा हो रहा है। लेट्स क्लोज इट गाइस, क्या बोलते हो? चलो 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 चलो, समझो अब मैं एग्जिट मारता हूं, वो मुझे हाँ, एग्जिट मारने को दे रहा है वो। थिंक फिलहाल तो क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, let's see, let's see, just a moment, let me check. 185 का प्रॉफिट, 200 का प्रॉफिट हो रहा है। क्या बोलते हो पब्लिक? अच्छा सुनो, अभी देखो क्या हो रहा है पता है क्या, अपन लोग ने बाय किया था 109.85 पे, 109.85 पे बाय किया था, अब, अ, 112 चल रहा है, तो मैं 112 पे क्लोज करता हूं इसको। मैं अभी लिमिट ऑर्डर करके दिखाता हूं तुम्हारे को। 160, ये भाई प्रॉफिट देखो, 155 का प्रॉफिट हो गया। अरे यार वापस कम हो गया। मैं ना 112 पे इसको क्लोज कर देता हूं। अब इधर देखो, अब मैं एग्जिट दबा रहा हूं, लिमिट डाल रहा हूं यहाँ पे 112, मतलब 112 पे वो अगर आया तो ऑटोमेटिकली बिक जाएगा। Exit, order placed and executed, total gain 302.5। Guys thank you so much, तुम लोग की वजह से आज मुझे प्रॉफिट हुआ है। दो ट्रांजैक्शन किए अपन लोग ने, देखो क्लोज्ड, दो ट्रांजैक्शन किए, बाय किया 12,150 पे, सेल किया 12,460 पे, 300 रुपीस का प्रॉफिट हुआ है अपने को।
देखो 113 गया था ना काजल, सोचो कितना पैसा कमा लेते अपन। But you have to be very attentive. मजा आया, कैसा लगा आप लोग को ये session, please let me know. Done. चलो अब ऑब्वियसली इसका कोई अंत नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। सो, मैंने आपको कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन दोनों बता दिया, निफ्टी पे ट्रेडिंग करके बता दिया, and I am sure you guys loved the adrenaline rush. चलो थैंकफुली अपना ट्रांजैक्शन क्लोज हो चुका है, तो अपन लोग ने 350 का प्रॉफिट कमाया है। वेल डन गाइस, 300 का प्रॉफिट कमाया है। Well done to each one of you, that's really great to know. So मैंने बोला था ना, आज तुम आईसीआई का बच्चा नहीं हो, आज तुम मेरा बच्चा हो और मैं मेरे तरीके से बताऊंगा। आईसीआई तुम्हारे को ये इतना डिटेलिंग में, इतना ट्रांजैक्शनल वाइज तो कोई बताएगा नहीं, वो तो बुक दे देगा तुम्हारे को, but this is how the system works. अब कल मैं तुम्हारे को एक्सरसाइज प्राइस, स्ट्राइक प्राइस वो सब बताऊंगा ना, एक सेकंड में तुम कनेक्ट करोगे। कल मैं बोलूंगा ना ये राइट टू बाय है, ये राइट टू सेल है, एक सेकंड में तुम लोग मुझे सिखाना चालू करोगे, सर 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 ये होता है, सर ऐसा करते, सर ऐसा करते, बोलो। और मैं तो अभी देखो तुम लोग के पास टाइम नहीं है, बट मैं तो बोलता हूं रोज आधा घंटा क्यों ना साथ में अपन ऐसे ही ट्रेडिंग करें, साथ में तुम बोलो सर ये, ये बाय पे बाय करो, क्योंकि मु-, तुम लोग मेरे लिए लकी हो, तुम लोग आए तुम मेरे को प्रॉफिट हुआ, तो मुझे अच्छा लग रहा है, वाइब्स पॉजिटिव आ रहा है तुम लोग से, तो रोज आधा घंटा अपन ट्रेडिंग करेंगे। तुम लोग बोलो सर ये बाय ये सेल अपन कर देंगे, बोलो क्या बोलते हो? ये देखो धनंजय बोल रहा है सर 115 जाके आया। ठीक है भाई कोई बात नहीं, ये तुम्हारे को सिखाना था, पैसा कमाने का कोई उद्देश्य नहीं था मेरा। It's okay, yes you guys are lucky for me, very good, research करके आओ। So for the first time in history live trading in the class lecture itself, वो भी ऑप्शंस का, वो भी फर्स्ट अपने ऑप्शंस के लेक्चर में। सब चलो, that's great to know that each one of you enjoyed it thoroughly. अरे वाह, जानवी बोल रही है मैंने INSTA पे स्टोरी भी डाल दिया, ले मैं उसको रीपोस्ट करता हूँ। <laughs> चलो great guys, great, had a great fun, मजा आ गया मेरे को, ट्रस्ट मी। तेरा स्टोरी तो दिख नहीं रहा है मेरे को रे, टैग कर, टैग कर। चलो एनीवेज, ऑसम ऑसम। ओके सो आप ये शायद मैं यूट्यूब पे अभी डालूंगा लेक्चर को, तो आप बोल सकते हो you were part of this history making live trading options in our lecture. अच्छा है ना, वायरल बना देगी जेपी तो। वो बोल रही है टैग किया मुझे तो तेरा कोई टैग नहीं दिख रहा है रे। चलो वो I think थोड़ा टाइम लेता है।
You guys have created history. Adrenaline rush it was. और एक करूँ, और एक करूँ, बस यही, यही है ये ग्रीड, थोड़ा और। अब तुम सोचो हर्षद मेहता कहाँ गलत था भाई, वो भी तो ऐसा ही था ना, कमाते जा रहा था, कमाते जा रहा था, तो और ग्रीड बढ़ते जाता है यार। अपन तो 500 रुपए में इतना ग्रीड बढ़ गया, उसने तो 500 करोड़ को उठा लिया। थैंक यू वीना। आगे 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 आगे। चलो डन गाइस, सही बात है। यस, जानवी का स्टोरी मिल गया, थैंक यू। यस, एंड आप इस हिस्ट्री के गवाह है। मुझे तो बिग टाइम कीड़ा है स्टॉक मार्केट का, जस्ट वेटिंग पैसे कमाने का स्टार्ट करूँ एंड इन्वेस्ट करूँ। तो हम लोग को तू सजेस्ट कर दे भाई, हम तेरे सजेशंस पे इन्वेस्ट कर देंगे, हमारे पास तो थोड़ा बहुत पैसा है, क्या बोलती है। चलो अब क्लोज करता हूँ मैं इस मेरे ऐप को। आज जो भी पढ़ा आई होप समझ में आ गया होगा, प्रैक्टिकली अपन लोग ने कर ही लिया है। अब कल इसको थोड़ा और अब इंस्टीट्यूट के लेवल पे लेके जाएँगे और भी करेंगे, but you know this is what I want your subject to be. Financial market को अपन बहुत ज्यादा थ्योरी ओरिएंटेड वे में पढ़ते हैं। Let's understand it the way it should be done, the way it should be done, the way it ought to be done. Okay guys, great having you all. अपन लोग ने गेन किया है आज, and that's really great to know यार। Time for us to से hasta la vista. अरे ये देखो अब सबका चालू हो गया, कल फिर से ट्रेड करते हैं, करेंगे ना, किसने मना किया, 100% करेंगे, डन। अब तो तुम लोगों को ट्रिक्स पता चल गई है, थोड़ा स्टडी करके आओ क्या होता है क्या नहीं। आ, थोड़ा मैं आइडिया देता हूँ आपको, है ना, ग्लोबल इंडाइसिस के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है, तो थोड़ा ग्लोबल मार्केट स्टडी करके आने का कि ग्लोबल मार्केट क्या चल रहा है। ग्लोबल मार्केट में अगर तेजी है तो यहाँ भी तेजी होता है यूजुअली, ग्लोबल मार्केट मंदी है तो मंदी होता है। देखो ये लोग भी बताते हैं इक्विटी ट्रेंड बुलिश, भाई मार्केट बुलिश है फिर भी अपन लोग ने कॉल ऑप्शन में कमाया। तुम लोग नोट कर रहे हो?
नहीं, एक आर्टिकल से नहीं होता है, रोज ग्लोबल इंडाइसिस देख के आया करो कि Nasdaq, Dow Jones, Hang Seng, Singapore का मार्केट, हांगकांग का मार्केट, फिर बाद में अपना यूएसए का मार्केट, यूरोप का मार्केट, ये सब कैसा चल रहा है देख कर आओ, उससे अपन लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पे अगर जो ट्रेंड होगा ना, वो ट्रेंड को पकड़ के यहाँ पे अप्लाई करोगे, five, six to seven out of ten times work करेगा। So let's do it that way for now, फिर बाकी अपन अपना करते जाएँगे जैसे जैसे इवॉल्व होते जाएँगे। चलो guys, time for me to say hasta la vista. Had a great session with you and, uh, करते रहेंगे। अब सीखे हैं कोई नया चीज तो इसको और डेवलप करेंगे और अच्छी तरह से करेंगे। एंड जैसा प्रॉमिस किया था वैसा अपन लोग ने करके दिखाया। डे वन का प्रॉमिस आज अपन ने उसको कंप्लीट किया है। Thank you, take care, bye. Okay, and काफी सारे आपके फ्रेंड्स हैं जो पूछ रहे हैं कि फॉरेक्स डेरिवेटिव्स का उनको चाहिए स्पेशल क्लासेस, खाली फॉरेक्स डेरिवेटिव्स का चाहिए, किसी को पोर्टफोलियो का, जो भी है। So all those options are available, you can contact our team and they will get back to you. Thank you so much. Hasta la vista, Ram Ram, take care, bye bye. Yes, आज तो प्रॉफिटेबल सेशन था लिटरली। <laughs> ओके, मेरा ये एंजल वन का है, मेरे दो तीन ऐप्स है, एंजल वन का भी है मेरे पास, आई थिंक कोटक का भी है। Angel One is good, this is good, you can do this. Angel One, इसमें सब हो जाता है आपका एक ही जगह पे। इंस्टा स्टोरी डन, मेरे को टैग कर दे भाई, मेरे को टैग नहीं आया सर्वेश। जो भी इंस्टा स्टोरी डाल रहा है बिंदास टैग करो, आई थिंक मस्त चीज है ये। चलो गाइस मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर। अच्छा सेशन था, एंजॉयड इट, टेक केयर। और सेशंस ऐसे ही चाहिए, yes, keep commenting, keep suggesting, definitely करके दिखाएँगे।